रोजाना नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
जब मैं यहाँ पे आया, मैंने ये सोच लिया था कि मैं आज सीक्रेट रिवील करूँगा। मैंने साइशा को भी देखा और बोला कि I am gonna do this, Anjali को भी बोला I am gonna press it. जब मैं मुड़ा, मुझे लगा काउंट नहीं आया है, वन फिनिश नहीं हुआ है, तो हेजिटेशन में कि मैं कहीं आपके बोलने से पहले ही ना दबा दूं, तो that why I stop. I don't mind अगर मुझे अभी ये रिवील करना पड़े, इरिस्पेक्टिव कि मैं सेव हूँ या ना हो, I am ready to reveal it just because I don't believe कि मैंने ये कुछ बड़ेपन में या ये सोच कर ये रोक दिया है। तो I don't mind अगर मैं सेफ नहीं भी होता, मैं ये चाहता हूँ रिवील करना, if you allow me.
चलो ठीक है, फिर साइन करो और बताओ अपना secret.
No, I am not wasting it.
एक बार दोबारा सोच ले please. Why you wasting?
No, I am not wasting it. I am not wasting.
तीन हफ्ते बचे हैं अभी।
Yeah.
हाँ please please
Emotion, don't let emotions take over your mind.
Please मत कर।
No, no, no. Let it go.
Anjali, तुम अपना गेम खेलो ना, तुम इसकी एडवाइजर मत बनो।
Okay ma'am.
The reason, uh, the reason मैं चाहूँगा ये चीज़ बताना, बिकॉज़ ये चीज़ छोड़ नहीं पा रहा हूँ मैं बहुत वक्त से, ये चीज़ ना मुझे छोड़ रही है। Uh, 2007, uh, जनवरी, बहुत ठंड होती है हमारे गांव में, तो मुझे याद है सुबह कुछ सात बजे का वक्त था, मेरी दादी ने मुझे उठाया और मुझे बोला कि जल्दी उठ और तेरी मम्मी को कुछ हो गया, उसको हॉस्पिटल लेके गए। और मैं एकदम उसमें उठा एंड बोले जल्दी भाग जल्दी भाग। सुबह सात बजे का वक्त था और घर से हॉस्पिटल दस मिनट रनिंग है, तो दस मिनट तक मैं भाग के हॉस्पिटल पहुंचा। मैं जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचा तो इमरजेंसी वार्ड से मॉम को बाहर लेके आ रहे थे एंड she was screaming, अपने पेट पर हाथ रखा हुआ था और she was screaming. तो मैंने, बड़े पापा थे, बड़ी अम्मी थे, डैडी थे, बहन थी, तो मैंने पूछा क्या हुआ क्या हुआ, तो बोले पता नहीं इनको अचानक से पेट में दर्द हो रहा है। तो उनको लेकर इमरजेंसी वार्ड में दिखाया, उनको कुछ दिया, उनको फ़र्क नहीं पड़ा, तो उनको सिविल हॉस्पिटल जैसे बड़े हॉस्पिटल होते उसमें एक बहुत, उसमें भी बहुत दूर जाना पड़ता है स्ट्रेचर लेके, तो लेकर उनको गए वार्ड में डाला और समझ नहीं आ रहा, डॉक्टर आ रहे ट्रीट कर रहे, क्या हुआ क्या हुआ, बोले पता नहीं अचानक से पेट में ये हो रहा है। मैं थोड़ा डरा हुआ था, मैं बस वहाँ खड़ा हुआ था। वहाँ पे एक नर्स है जो मेरी मॉम की बहन की बेटी है, तो वो नर्स आई हमारे पास और वो भी देखने लगी, बोले क्या हुआ मम्मी को ये वो, हम लोग बोले कुछ नहीं कुछ नहीं। तो उतने में आ, मेरी बड़ी अम्मी जो थे उन्होंने मुझे साइड में ले जाके बोला कि तेरी मॉम ने एसिड पी लिया है।
तो, तो मैं उस वक्त बोला कि तो बोल क्यों नहीं रहे ऐसा? तो बोले ऐसा बोलेंगे तो हम सब प्रॉब्लम में आ जाएंगे। I was like, uh, नहीं, मैं भाग कर वो जो मेरी खाला की बेटी थी वो उसको जाके मैंने बताया कि सुनो ऐसा हुआ है। तो she was very shocked, she was like कि पहले क्यों नहीं बताया, उसका ट्रीटमेंट होता है तुरंत, वो दूध दिया जाता, कुछ चीज़ें होती है। तो जैसे ही पता चला उनको, अ, अ, डाला ऑब्जर्वेशन में, फटाफट सारे डॉक्टर्स आए, ये आए वो आए। ये सुबह सात बजे से लेकर रा-, दोपहर में दो बजे तक चल रहा था। दो बजे तक जुम्मा का दिन था, I remember I am holding her hand. सब लोग जमा हो गए थे, बहुत सारे लोग, पूरा मोहल्ला था हॉस्पिटल के बाहर। बट मुझे पता नहीं था कि क्या होने वाला है। I was very okay कि अभी हो जाएंगे ठीक, अभी ठीक हो जाएंगे वो। तो एक मोमेंट आया जिसमें डॉक्टर ने आपस में बात करी, I was, मैं देख रहा था उनको और उन्होंने बोला कि तू हाथ छोड़ दे। तो मैं हाथ छोड़, मैं बोला हाथ क्यों छोड़ूँ? तो बोले हाथ छोड़ दे। मेरे को ज़बरदस्ती हाथ छुड़वाया। तब मुझे पता चला कि उनकी डेथ हो गई है। मैं, मुझे वहाँ से लेकर निकाला। आज भी मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं जाग रहा होता या उस, उस दिन जब मैं रोज़ मेरी अम्मी के पास सोता था, उस रात में जस्ट because मुहर्रम थी और कुछ फेस्टिवल टाइप था, तो मैं नीचे दादी के पास सो गया था। तो अगर मैं वहाँ होता और जल्दी पहुँचता तो वो चीज़, अ, बच सकती थी। The same time मैंने रियलाइज़ किया कि डॉक्टर पोस्टमार्टम में बोले कि इस औरत ने सात आठ दिन से खाना नहीं खाया और ये उनके पेट में कुछ नहीं है, उनका पूरा सब बॉडी का सिस्टम बहुत बुरे लेवल पे है। तब जाके सब चीज़ें रियलाइज़ हो रही थी कि एक बाईस साल का एक मैरिज लाइफ उनका बिल्कुल खुश नहीं था। पूरी लाइफ, बचपन, पूरा बचपन मैंने अपनी माँ को मार खाते हुए देखा, या पूरा बचपन मैंने अपने घर में सिर्फ झगड़े देखे। और उसके दौरान हम इतने छोटे थे कि मॉम, वो जो यहाँ पे जो टास्क आते हैं ना, वो चक्री वाला, पापड़ वाला, वो सब मेरे को मेरी मॉम की इसलिए याद दिलाते क्योंकि मेरी मॉम घर चलाती थी ये सब करके। डैड अपनी ही दुनिया में थे मस्त, वो अपना ही सब करते थे। तो I remember वो चक्री बनाना मेरे को इसके लिए आता है क्योंकि मैं बनाता था, पापड़ बनाते थे वो हम बेचने जाते थे। तो ये मॉम करती थी और डैड का लाइफ एकदम अलग ही था, डैड दादी सबका अलग था। उनको उतना इज्जत कभी नहीं मिली उस घर में मॉम को, ऐसी लाइफ वो जी रही थी। प्लस मेरी एक बहन ने अपनी मर्ज़ी से जब शादी की थी मेरी मॉम की दो महीने पहले उनकी डेथ के, तो उस, उस बहन की शादी का ब्लेम पूरे घर ने मेरी मॉम पे डाला। और वो ईयर 2007 मेरी फैमिली के लिए इतना बुरा था कि घर के बर्तन बेच के खाना आ रहा था। मेरी मॉम पे बहुत सारे प्रेशर थे और उसमें से सबसे बड़ा प्रेशर एक ये था कि उन पे साढ़े तीन हज़ार रुपये का कर्जा था।
वो भी घर चलाने के लिए उन्होंने वो कर्जा लिया था और वो आदमी आके गेट पे खड़े रह के बोलता था कहाँ है वो, मेरे पैसे नहीं मिले, ब्याज का पैसा है, सात सौ रुपया देना है ये महीने का। तो साढ़े तीन हज़ार रुपया वी न्यू, और डैड का तो छोड़ ही दो सब, साढ़े सात, साढ़े तीन हज़ार रुपया कर्जा था जिसका टेंशन था मेरी मॉम को। तो आज भी मुझे वो चीज़ छोड़ नहीं पा रही है कि मैं वहाँ सोया क्यों नहीं, मैं वहाँ पहले हॉस्पिटल पहुँचा क्यों नहीं, मेरे पास साढ़े तीन हज़ार रुपये क्यों नहीं थे। आज अगर मैं एक आज इतना पैसा क-, कमा रहा हूँ या कहीं से भी पैसा आ रहा है, उस पैसे का क्या फ़ायदा कि वो जब इस्तेमाल ही मेरे को नहीं आ रहा, मेरे दिल से दिमाग से ये चीज़ नहीं जा रही कि कोई एक रीज़न नहीं था कि उन्होंने ये डिसीजन लिया। पूरा मोहल्ला हॉस्पिटल के बाहर इसलिए खड़ा था क्योंकि जब कोई, जब कोई बीमार भी होता था तो मेरी अम्मी फ्रूट लेके उनके घर जाती थी। वो सोचते थे कि ये क्यों आई फ्रूट लेके। तो मेरी मॉम ऐसी थी कि जो हॉस्पिटल में भी थे तो पूरा मोहल्ला हॉस्पिटल आके खड़ा था। She was very good lady, she was very strong, very strong.